आजकल हर कोई चाहता है अपने kitchen के लिए किचन ट्रॉलीज को लगवाना। इसके पीछे दो कारण होते हैं। सबसे पहली चीज, kitchen trolley लगवाने की वजह से ज्यादा से ज्यादा सामान आप अपने किचन ट्रॉलीज के अंदर रख सकते हो। और दूसरा कारण यह होता है कि जब आप अपने kitchen के अंदर kitchen trolley को लगवाते हो तो इससे आपका kitchen दिखने में बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है, एक मॉडर्न लुक आपके kitchen को मिलता है। इसी वजह से बहुत सारे लोग kitchen trolley के ऑप्शन की तरफ जाते हैं। अब भले ही आपके kitchen के लिए kitchen trolley एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है, पर एक जगह पर आप रुक जाते हो, वो चीज होती है कि आखिर इस kitchen trolley को लगवाने के लिए खर्च कितना आता है। तो यही चीज हम आज के वीडियो में जानेंगे कि अगर आप kitchen trolley लगवाने के बारे में सोच रहे हो तो आपको कितना खर्च आ सकता है। अब ये जो kitchen trolley लगवाने का खर्च है ये कुछ चीजों के ऊपर डिपेंड होता है। तो सबसे पहले उन चीजों के बारे में जानकारी लेते हैं। तो यहाँ पर पहली चीज आ जाती है कि आप कौन से टाइप की फिनिशिंग अपने kitchen कैबिनेट के लिए लेने वाले हो, उसके ऊपर भी आपके kitchen trolley का खर्च डिपेंड होता है। वैसे तो kitchen कैबिनेट के लिए अलग अलग फिनिशिंग का इस्तेमाल किया जाता है, पर सबसे ज्यादा लैमिनेट और एक्रेलिक फिनिश का इस्तेमाल kitchen कैबिनेट के लिए किया जाता है। अब ये जो लैमिनेट और एक्रेलिक फिनिशिंग है, इन दोनों के ही अपने एडवांटेज होते हैं। जैसे कि अगर आप लैमिनेट फिनिश को चॉइस करते हो तो इसके कुछ एडवांटेज होते हैं, जैसे कि इन्हें क्लीन करना आसान होता है, इनके ऊपर दाग धब्बे जल्दी दिखाई नहीं देते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक्रेलिक फिनिश से इसका खर्च कम होता है। पर यहाँ पर यह जरूर ध्यान में रखिए कि जो प्लाई आप लैमिनेट फिनिश के लिए इस्तेमाल करने वाले हो वो मरीन ग्रेड का प्लाई होना चाहिए। और जहां तक बात आती है एक्रेलिक फिनिश की, तो उसका कॉस्ट थोड़ा सा ज्यादा होता है, पर उसके कुछ एडवांटेज होते हैं। जैसे कि सबसे पहली चीज, इसमें आपको बहुत ही हाई ग्लॉस फिनिश मिलती है, इसकी वजह से आपका kitchen बहुत ही मॉडर्न और हाई एंड दिखाई देता है। और अगर आप लैमिनेट और एक्रेलिक के बारे में ज्यादा जानना चाहते हो तो इसके ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो बना के रखी है, आई बटन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप उस वीडियो को भी जाकर देख सकते हो। उसके बाद kitchen trolley बनाने का जो खर्च है वो डिपेंड होता है कि आप कौन से टाइप की बास्केट अपने kitchen trolley के लिए इस्तेमाल करने वाले हो। अब kitchen trolley के लिए दो टाइप की बास्केट का इस्तेमाल किया जाता है। पहली होती है एसएस की बास्केट और दूसरी होती है टेंडम बास्केट। इनमें से जो एसएस की बास्केट होती है उसका खर्च टेंडम बास्केट से कम होता है। और जहां तक बात आती है एसएस की बास्केट, तो उसमें भी दो टाइप होते हैं, यानी कि स्टेनलेस स्टील के दो ग्रेड का इस्तेमाल किया जाता है। पहला होता है 202 और दूसरा होता है 304। अब इन दोनों ग्रेड के स्टील में से 202 का रेट जो है वो कम होता है और खास करके ज्यादातर किचन ट्रॉलीज में 202 ग्रेड के स्टेनलेस स्टील का ही इस्तेमाल किया जाता है। पर जहां तक बात आती है अगर आपके यहाँ पर कोस्टल एरिया है तो वहां पर आपको 304 ग्रेड का स्टेनलेस स्टील इस्तेमाल करना चाहिए। और भी कुछ छोटे मोटे फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि आप कौन से टाइप का हैंडल लेने वाले हो, कौन से टाइप का हार्डवेयर इस्तेमाल करने वाले हो, मटेरियल का गेज क्या है, लैमिनेट का क्या कॉस्ट है, इन चीजों के ऊपर भी डिपेंड होता है कि आपको kitchen trolley लगवाने के लिए कितना खर्च आ सकता है। तो इन इंपॉर्टेंट चीजों को जानने के बाद अब हम ये जानते हैं कि 2023 में kitchen trolley लगवाने के लिए हमें कितना खर्च आ सकता है। तो इसके लिए हमें जरूरत पड़ेगी मटेरियल स्पेसिफिकेशन की। तो यहाँ पर हम जिस kitchen trolley का खर्च निकालने वाले हैं उसके लिए हमने लैमिनेट kitchen फिनिश को चुना है, जिसका कि कॉस्ट थोड़ा सा कम होता है। और जो लैमिनेट की थिकनेस होगी वो 1 एम एम तक होगी। जो प्लाई इस्तेमाल किया जाएगा वो मरीन ग्रेड का इस्तेमाल किया जाएगा और उसकी थिकनेस 16 mm से लेके 18 mm तक हो सकती है। और जहां तक बात आती है बास्केट की, तो यहाँ पर हम एसएस की बास्केट को चुनेंगे, जिसका कि खर्च थोड़ा सा कम होता है, जिसका कि ग्रेड होगा 202। तो इस तरह की अगर आप kitchen trolley बनाने वाले हैं तो आपको कितना खर्च आएगा ये हम निकालेंगे। तो जहां तक बात आती है kitchen trolley का खर्च निकालने के लिए दो टाइप से आपको खर्च निकालना पड़ता है। जो बाहरी शटर्स होते हैं उनका खर्च आपको स्क्वायर फीट पे निकालना पड़ता है और जो बास्केट होती है उनका खर्च रनिंग फीट पे निकालना होता है। तो जो शटर लगाने का खर्च है वो आपको पाँच सौ पचास रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लग सकता है और जो बास्केट का खर्च है वो आपको तैंतीस सौ रुपए रनिंग फीट के हिसाब से लग सकता है। अब इसे आसानी के साथ समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, जहां पर हम ऐसा अज्यूम करेंगे कि हमारा जो kitchen काउंटर है उसकी लेंथ 10 फीट है और उसके अंदर हमें kitchen trolley लगवानी है, यानी कि 10 फीट के kitchen काउंटर के लिए हमें कितना खर्च आएगा ये हम निकालेंगे। तो पहले स्टेप में हम बाहरी शटर जो है यानी कि लैमिनेट लगाने के लिए हमें कितना खर्च आएगा ये निकालेंगे। तो हमारा जो kitchen काउंटर है उसकी लेंथ है 10 फीट और उसकी हाइट हम कंसिडर करेंगे 2 फीट 6 इंच। तो इन्हें हम मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि 10 फीट मल्टीप्लाई 2 फीट 6 इंच, तो हमारा आंसर आ जाता है 25 स्क्वायर फीट। और इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे 550 के रेट से, तो 25 मल्टीप्लाई 550 इज इक्वल टू आ जाता है तेरह हजार सात सौ पचास रुपए। यानी कि जो बाहरी शटर्स है उन्हें लगाने के लिए आपको तेरह हजार सात सौ पचास रुपए तक खर्च आ सकता है। अब बात करते हैं बास्केट के बारे में। तो अगर हमारा kitchen काउंटर 10 फीट लंबा है तो हमें 10 फीट लंबे kitchen बास्केट लगाने की जरूरत नहीं होती है। जहां पर आपका गैस का एरिया आता है या फिर kitchen सिंक का एरिया आता है वहां पर खास करके बास्केट को नहीं लगाया जाता है। तो हम ऐसा मान के चलेंगे कि 10 फीट लंबे kitchen काउंटर में हमें सिर्फ 7 फीट kitchen बास्केट ही लगवानी होती है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, सात मल्टीप्लाई हमारे kitchen बास्केट का जो रेट है रनिंग फीट के हिसाब से वो है तीन हजार तीन सौ रुपए। तो सात मल्टीप्लाई तीन हजार तीन सौ इज इक्वल टू आ जाता है तेईस हजार सौ रुपए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, ये आप जरूर ध्यान में रखिए कि आपका kitchen काउंटर जो है उसके नीचे का थोड़ा सा एरिया छूट जाता है, सिर्फ उतने का ही आपको रेट कंसिडर करना चाहिए। तो जहां तक बात आती है शटर का कॉस्ट आया है तेरह हजार सात सौ पचास रुपए और बास्केट का खर्च आया है तेईस हजार सौ रुपए। अगर हम इन दोनों को मिला लेते हैं तो हमारा कॉस्ट आ जाता है छत्तीस हजार आठ सौ पचास रुपए। यानी कि अगर हमारा 10 फीट लंबा kitchen काउंटर है तो उसे kitchen trolley लगवाने के लिए हमें 2023 में छत्तीस हजार आठ सौ पचास रुपए तक खर्च आ सकता है। अब देखिए दोस्तों, ये जो कॉस्ट हमने यहाँ पर निकाला है ये कॉस्ट आपके एरिया अनुसार और बाकी मटेरियल स्पेसिफिकेशन के अनुसार कम या फिर ज्यादा हो सकता है, पर इससे आपको एक टेंटेटिव आइडिया आने में जरूर मदद मिलेगी। और अगर आप अपने घर के लिए kitchen trolley बनवाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल दिया गया है, वहां पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और kitchen बनवाते समय लोग कुछ गलतियां कर देते हैं जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, उसके बारे में हमने एक सेपरेट वीडियो बना के रखा है, उस वीडियो को भी जाकर आप देख सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए।